इस समय आप सभी लोग देख रहे होंगे कि काशी विश्वनाथ मंदिर और gyanvapi masjid विवाद काफ़ी चर्चा में बना हुआ है। तो आज हम लोग इसे समझने की कोशिश करेंगे कि आखिर ये विवाद है क्या और इसे मंदिर मन, मंदिर मस्जिद बनने की कहानी क्या है, उस पर भी हम लोग बात करेंगे और देखेंगे। एक आप देखते हैं कि कानून आया हुआ था 1991 के आसपास की बात है, जिसे नाम है प्लेसेस ऑफ वर्शिप एक्ट। क्या है, इसमें क्या कहा गया है, उस पर भी हम लोग बात करेंगे। और अभी आपने देखा होगा कि सिंगार गौरी मंदिर का मामला क्या है, इस पर भी हम लोग कुछ पॉइंट देखेंगे। और क्या अयोध्या की तरह इस विवाद का समाधान हो सकता है या नहीं हो सकता है, उस पर भी बात करेंगे। और याद रखिए, देखिए आप सभी जानते हैं कि इस तरह का हिंदू मुस्लिम का मंदिर मस्जिद का मुद्दा उठता है तो उसमें राजनीतिक मुद्दा बनना स्वाभाविक सी बात रहती है। तो इसमें राजनीति कितनी है उस पर भी हम लोग बात करेंगे, क्योंकि आप सभी जानते हैं कि भारतीय जनता पार्टी है जो बीजेपी है, इसके हम हमेशा से चुनावी मुद्दे रहे हैं। राम मंदिर हो, 370 हटाने की बात हो, आप देखिए कि समान नागरिक संहिता की बात हो। और आपने देखा होगा कि जैसे ही अयोध्या मामले में देख देखिए निर्णय आया था, उसके बाद ये भी उठने लगा था कि अब अयोध्या के बाद अब मथुरा kashi की बारी है। तो एक तरह से ओवरव्यू हम लोग ले लेते हैं और मुझे लगता है कि इस तरह के टॉपिक से आपकी परीक्षाओं में क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, अगर पूछे जाते हैं तो आराम से उनका जवाब आप लोग दे पाएंगे। आप लोग कुछ एक तस्वीर भी देख रहे होंगे, क्या देख रहे होंगे, तस्वीर भी देख रहे होंगे। एक बार आप लोग ये मामला देख लीजिए कहाँ का है। देखिए हमारी प्यारी पृथ्वी है और एशिया में आप जाएंगे तो यह हमारा प्यारा भारत है, और भारत में आप लोग जाएंगे तो उत्तर प्रदेश आपको जाना पड़ेगा। और उत्तर प्रदेश में आप देखेंगे बनारस आपको देखने को मिलेगा, और आप सभी जानते हैं इसकी लखनऊ राजधानी है उत्तर प्रदेश की। और राजनीति की दृष्टि से उत्तर प्रदेश काफ़ी महत्वपूर्ण है। इसलिए महत्वपूर्ण है कि विधानसभा में 403 सीट हैं, विधान परिषद में 100 सीटें हैं, राज्यसभा में 31 सीटें हैं, लोकसभा में 80 सीटें हैं। और आप देखिए ऐसा भी माना जाता है कि जो दिल्ली की गद्दी है ना, इसका रास्ता लखनऊ से होकर जाता है और सभी राजनीतिक पार्टियां और राजनेताओं की निगाहें उत्तर प्रदेश पर रहती हैं। कहाँ रहती हैं? उत्तर प्रदेश पर रहती हैं। अगर हम लोग देखिए, जब राम जन्मभूमि को लेकर आंदोलन चल रहा था उस समय आपने देखा होगा कि उसके साथ ही kashi और मथुरा की भी मांग उठती आई है। 1990 के दशक में राम जन्मभूमि आंदोलन के दौरान kashi मथुरा को लेकर भी नारे लगते थे और जाहिर कि इस मुद्दे को लेकर हिंदूवादी संगठन अयोध्या के राम जन्मभूमि आंदोलन के साथ ही आवाज उठाते रहे हैं। उनका ऐसा मानना है कि स्वयंभू शिवलिंग के ऊपर मस्जिद का निर्माण हुआ है और उनकी मांग मस्जिद हटाकर वो हिस्सा मंदिर को सौंपे जाने की है। और आप देखिए जो भी हिंदू संगठन है वो यही मांग कर रहे हैं। क्या कर रहे हैं? मांग भी कर रहे हैं।
और आप देखेंगे कि इसका अगर विवाद अगर आप देखें gyanvapi विवाद मस्जिद का, तो काशी विश्वनाथ मंदिर और उससे लगी gyanvapi मस्जिद के बनने और दोबारा बनने को लेकर अलग-अलग तरह की धारणाएं हैं और कहानियां चली आ रही हैं। कुछ आप देखेंगे कि हिंदुओं के पक्ष में, कुछ आप देखेंगे मुस्लिमों के पक्ष में। हालांकि इन धारणाओं की कोई प्रमाणिक पुष्टि अभी तक नहीं हो सकी है। बड़ी संख्या में लोग इस धारणा पर भरोसा करते हैं कि काशी विश्वनाथ मंदिर को औरंगजेब ने तोड़वा दिया था। और आप सभी जो लोगों ने इतिहास पढ़ा होगा तो औरंगजेब के बारे में आप लोगों ने पढ़ा होगा जरूर। औरंगजेब ने बहुत सारे मंदिरों को तोड़कर मस्जिद बनवाई थी, ये हकीकत बात है। और इसकी जगह पर उसने यहाँ पर एक मस्जिद बनवाई थी। और जबकि कुछ इतिहासकारों का ये भी कहना है कि gyanvapi मस्जिद का निर्माण चौदहवीं सदी में हुआ था और उसे जौनपुर के सरकी सुल्तानों ने बनवाया था, लेकिन इस पर भी विवाद है। कई इतिहासकार इसका खंडन भी करते हैं और उनके मुताबिक सरकी सुल्तानों द्वारा कराए गए निर्माण में कोई साक्ष्य नहीं मिलते हैं, ना ही उनके समय में मंदिर के तोड़े जाने की कोई साक्ष्य मिलते हैं। दूसरी तरफ काशी विश्व विश्वनाथ मंदिर के निर्माण का श्रेय राजा टोडरमल को जाता है। किसे जाता है? राजा टोडरमल को जाता है। ऐसा कहा जाता है कि राजा टोडरमल ने 1585 में, अकबर के समय की बात हो रही है, दक्षिण भारत के विद्वान नारायण भट्ट की मदद से इसका निर्माण करवाया था। और gyanvapi मस्जिद के निर्माण के बारे में कुछ लोग यह भी कहते हैं कि अकबर के जमाने में नए मजहब दीन ए इलाही के तहत मंदिर और मस्जिद दोनों का निर्माण कराया गया था। क्योंकि आप सभी जानते हैं कि जो अकबर था, मुगल साम्राज्य, मुगल शासक, वो एक तरह से सभी धर्मों को मानने की को मानता था और किसी के धर्म से भेदभाव नहीं करता था। तो एक तरह से उसने एक नए मजहब दीन ए इलाही की तहत मंदिर और मस्जिद दोनों का निर्माण कराया था। और ज़्यादातर लोग यह मानते हैं कि औरंगजेब ने मंदिर के तोड़वा के तोड़वा दिया था और लेकिन मस्जिद अकबर के ज़माने में दीन ए इलाही के तहत बनाई गई या औरंगजेब के ज़माने में, इसको लेकर जानकारों में मतभेद है, क्योंकि अकबर के बाद ही औरंगजेब आता है। ठीक है, फिर आप देखेंगे कि पहले अकबर के समय में ये बनवाई जाती है, जब औरंगजेब का समय आता है तो वो मंदिर को तोड़वा देता है और मस्जिद को बने रहने देता है, ये कहा जाता है विद्वानों के द्वारा। अंजुमन इंतजामिया मजा मसाजिद के पदाधिकारी किसी प्राचीन कुएं उस, उसमें शिवलिंग होने की धारणा को भी नकारते हैं। उनका कहना है कि वहां ऐसा कुछ भी नहीं है। फिर आप देखेंगे ये मामला आज़ादी के पहले का नहीं है। अयोध्या का मामला तो ऐसा था कि आज़ादी के पहले से ये विवाद सामने आया था और आप देखिए इस पर ये मामले चलते आए थे। लेकिन ये विवाद उठता है उन्नीस सौ चौरासी के आसपास, जब देश भर के 500 से ज़्यादा संत दिल्ली में जुटे और धर्म संसद की इन्होंने शुरुआत की। और इस धर्म संसद में कहा कि हिंदू पक्ष अयोध्या, काशी और मथुरा में अपने धर्म स्थलों पर दावा करना शुरू कर दे। अयोध्या में राम जन्मभूमि का विवाद था तो मथुरा में कृष्ण जन्मभूमि को लेकर विवाद है। वहीं स्कंद पुराण में उल्लिखित बारह ज्योतिर्लिंगों में से काशी विश्वनाथ मंदिर को सबसे अहम माना जाता है। और अयोध्या पर आप देखेंगे हिंदू पक्ष हिंदू पक्ष का दावा तो आज़ादी से पहले ही चल रहा था। लिहाजा हिंदू संगठनों की नज़रें दो मस्जिदों पर टिक गईं। एक थी मथुरा की शाही ईदगाह मस्जिद और दूसरी थी काशी की gyanvapi masjid. कहा जाता है कि अयोध्या तो बस झांकी है, काशी और मथुरा बाकी है। और ये नारा आप देखते होंगे कि चुनाव के समय आप लोगों को काफी सुनाई देता है। फिर आप देखेंगे साल उन्नीस सौ इक्यानवे की बात है कि पुजारियों के समूह ने बनारस की कोर्ट में याचिका दायर की gyanvapi masjid के मामले में। पहली बार उन्नीस सौ इक्यानवे में ये चर्चा में आता है और जिन्होंने gyanvapi masjid क्षेत्र में पूजा करने की अनुमति मांगी थी और इन लोगों ने कोर्ट में यह दलील दी कि औरंगजेब ने काशी विश्वनाथ मंदिर को तोड़कर gyanvapi masjid का निर्माण कराया था, ऐसे में उन्हें परिसर में पूजा की अनुमति दी जाए और इस मामले में मस्जिद की देखभाल करने वाली अंजुमन इंतजामिया मसाजिद को प्रतिवादी बनाया गया। करीब छह साल की सुनवाई के बाद आप देखेंगे उन्नीस सौ संतानवे में कोर्ट ने दोनों पक्षों के दोनों के पक्ष में मिला जुला फैसला सुनाया और जिसमें दोनों पक्ष हाई कोर्ट चले गए और इलाहाबाद हाईकोर्ट ने इलाहाबाद हाईकोर्ट ने उन्नीस सौ अंठानवे में लोअर कोर्ट के फैसले पर रोक लगा दी और उसके बाद से यह मामला ठंडे बस्ते में चला जाता है। फिर आप देखेंगे करीब 20 साल बाद 2018 आता है और 2018 में मुकदमे में वकील रहे विनय शंकर रस्तोगी ने नेक्स्ट फ्रेंड्स फ्रेंड के रूप में याचिका दायर की और दिसंबर 2019 में ये केस फिर से खुल जाता है। और अहम बात यह है कि इसके ठीक एक महीने पहले अयोध्या विवाद पर सुप्रीम कोर्ट का अहम फैसला आया था और रस्तोगी की याचिका पर अप्रैल 2020 में कोर्ट ने gyanvapi परिषद का पुरातात्विक सर्वेक्षण करने का निर्देश दिया और इसी आधार पर अब परिसर का सर्वेक्षण किया जाएगा और इसीलिए अब आप देख रहे हैं कि विवाद काफी बढ़ चुका है। क्या आपके मन में भी आता होगा ये, क्या अयोध्या की तरह ये भी सुलझ सकता है मामला? तो ये इस पर भी हम लोग बात करेंगे, लेकिन यहीं आपको सिंगार गौरी मंदिर का मामला भी बता देते हैं। gyanvapi masjid का मामला उन्नीस सौ इक्यानवे से अदालत में है, लेकिन जो माँ सिंगार गौरी मामला है ना, ये कुछ ही महीने पहले की बात है। अठारह अगस्त 2021 में बनारस की एक अदालत में यहाँ की पांच महिलाओं ने माँ सिंगार गौरी के मंदिर में पूजा अर्चना की मांग की थी और इस याचिका को स्वीकार करते हुए अदालत ने सिंगार गौरी मंदिर की मौजूदी मौजूदा स्थिति को जानने के लिए कमीशन का गठन किया था और इसी कड़ी में कोर्ट ने सिंगार गौरी की मूर्ति और gyanvapi masjid में वीडियोग्राफी कराकर सर्वे रिपोर्ट देने को कहा है और इसी कारण से दो या दो बार ये वीडियोग्राफी नहीं करवाई जा सकी है। अब कोर्ट ने यह कहा है कि जल्दी से ये वीडियोग्राफी करवा के सर्वे करवा कर रिपोर्ट सौंपने को कहा है।
अब आपके मन में ये आता है कि क्या अयोध्या की तरह ये सुलझ सकता है विवाद? तो आपको बता दूं कि अयोध्या और varanasi विवाद में कुछ हद तक समानताएं हैं हिंदू भावनाओं को लेकर, लेकिन बनारस बनारस विवाद अयोध्या विवाद से बिल्कुल हटकर है। अयोध्या का विवाद आज़ादी के पहले से अदालत में चल रहा था और इसलिए उसे उन्नीस सौ इक्यानवे के प्लेसेस ऑफ वर्शिप एक्ट से छूट मिली हुई थी। ये इस एक्ट से बिल्कुल बाहर रखा गया था। लेकिन varanasi विवाद उन्नीस सौ इक्यानवे में अदालत में शुरू हुआ है और इस आधार पर इसे चुनौती मिलनी लगभग तय है। किसे? इस कानून को। और हिंदू संगठनों की मांग है कि यहाँ से gyanvapi masjid को हटाया जाए और वो पूरी जमीन हिंदुओं के हवाले की जाए। और इस मामले में हिंदू पक्ष की दलील है कि ये मंदिर मस्जिद मंदिर के अवशेषों पर बनी है और इसलिए उन्नीस सौ इक्यानवे का कानून इस पर लागू नहीं होता है। तो वही मुस्लिमों का कहना है कि यहाँ पर यहाँ पर आज़ादी से पहले से नमाज पढ़ी जा रही है और इसलिए इस पर उन्नीस सौ इक्यानवे के कानून के तहत कोई फैसला करने की मनाही की गई थी। ये आप देखिए कि एक तरह से इस कानून को जो प्लेसेस ऑफ वर्शिप एक्ट था, ये उन्नीस सौ इक्यानवे में केंद्र में जब पीवी नरसिम्हा राव की सरकार थी तो उनकी सरकार ने ये कानून लाया गया था। और ये कानून कहता है कि पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस से पहले जो धार्मिक स्थल जिस रूम में था वो उसी रूम में रहेगा, उसके साथ छेड़छाड़ या बदलाव नहीं किया जा सकता है। एक तरह से आप देखें कि हमारे यहाँ हिंदू भी रहते हैं, हमारे यहाँ मुस्लिम भी रहते हैं, हमारे यहाँ सिख, बौद्ध, जैन, ईसाई तमाम धर्म के लोग रहते हैं। और आप देखिए कि अगर इस तरह के मुद्दे उठते रहे तो ये हमारे देश की एकता अखंडता के लिए नुकसानदायक है। इसीलिए आप देखिए कि एक कानून लाया गया और इसमें कहा गया कि देखिए चलिए आप जो अयोध्या का मामला है ये तो आज़ादी के पहले से चला आ रहा है तो ये इस कानून से बाहर रखिए। लेकिन उसने कहा इस एक्ट ने कि अब जो उन्नीस सौ सैंतालीस के पहले जो स्थिति थी, समझ रहे हैं, जो जहाँ चाहे मंदिर हो मस्जिद हो, अब उसमें कोई छेड़छाड़ नहीं की जाएगी। एक तरह से आप देखिए कि इन मुद्दों को बिल्कुल बंद ही कर दिया था। चूंकि अयोध्या विवाद का मामला आज़ादी से पहले में से कोर्ट में चल रहा था इसलिए इसे छूट दी गई थी, और लेकिन gyanvapi masjid और शाही ईदगाह मस्जिद पर यह लागू होता है। और इस कानून में साफ है कि आज़ादी के समय जो धार्मिक स्थल जैसा था वो वैसा हमेशा ही रहेगा, उसके साथ कोई बदलाव नहीं हो सकता है। और इसमें यह भी कहा है कि अगर कोई ऐसा करता है तो उसे एक से तीन साल तक की कैद और जुर्माने की सजा हो सकती है। ये है आपका ये कानून, क्या है कानून, प्लेसेस ऑफ वर्शिप एक्ट ये कहता है। और इसको इसे जरूर आप लोग याद रखिएगा क्योंकि इससे क्वेश्चंस कई बार पूछ लेता है। भारतीय राजनीति की अगर बात करें तो भारतीय राजनीति दर्श, दशकों तक राम मंदिर के इर्द गिर्द चलती रही। जब तक राम मंदिर नहीं बनाया, आपने देखा है कि कई पार्टियों की राजनीतिक रोटियां भी सिकती रही हैं। अब कोर्ट के फैसले ने से राम मंदिर का निर्माण हो रहा है, उसके बाद भी ये राम मंदिर हर चुनाव में मुद्दा बन जाता है। ठीक इसी तरह अब gyanvapi masjid विवाद राजनीति पर गहरा असर डालेगा। वैसे ही बीजेपी और बीएचपी ने जिन जिन तीन मंदिरों को मांगा था उनमें काशी भी शामिल है। अब कोर्ट के फैसले के बाद मस्जिद का सर्वेक्षण, सर्वे और वीडियो वीडियोग्राफी का काम पूरा हो गया है। पहले मुस्लिम पक्षकारों ने इसका विरोध किया था, लेकिन पुलिस के आगे उनकी एक ना चली और आप देखते हैं कि ये करवाया गया। तो ये कहानी है आपका जो काशी विश्वनाथ मंदिर और gyanvapi masjid विवाद की। और आप देखिए कि हमारे देश की दुर्भाग्य कहिए, जो भी कहिए आप लोग, कि अब ये मुद्दे खत्म हो जाना चाहिए। सभी धर्मों के लोगों को आगे आकर आप देखिए कि शिक्षा, स्वास्थ्य, रोजगारी, महंगाई, इस तरह के तमाम मुद्दे होना चाहिए। और आप देखिए तभी हम लोग आगे बढ़ सकते हैं। और आप देखिए अमेरिका हो, चाइना हो, रूस हो, जापान हो, इस तरह की ताकतवर शक्तियों को हम लोग चुनौती दे सकते हैं और उनके बराबर खड़े हो सकते हैं, विश्व गुरु भी बन सकते हैं। लेकिन क्या कर सकते हैं जब आप देखिए कि हिंदू मुस्लिम, मंदिर मस्जिद, जाति पाति, इसी पर अगर वोट मिल रहे हो तो नेता इस तरह के मुद्दे क्यों उठाएंगे? शिक्षा का मुद्दा क्यों उठाएंगे? रोजगार का मुद्दा क्यों उठाएंगे? चलिए खैर, इसके बारे में एक ओवरव्यू अपने पास ज़रूर रखिएगा, इनसे आपकी परीक्षाओं में ज़रूर क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। और वैसे भी अगर आप लोग किसी एग्जाम की तैयारी भी नहीं कर रहे हैं तब भी मुझे लगता है कि आपको मालूम तो होना चाहिए ना इस तरह के मुद्दे के बारे में।